आप हट करके केवल एक जन्म सास्त्र और शंतों के अनुशार बितीत कीजिए आप महान हो जाएंगे देख लिजिए गार ये कैशी ब्रह्म की बातों में अपने लोग फशे हुए हैं जो महा मंगल करने वाला भगवान को भी परास्त करने की सामर्थ रखता है भगवान का नाम भगवान एक तरफ है एक तरफ नाम जापक अभी कले तो चर्चा हुई थी विचार कीजिए एक तरफ भगवान श्वयम है एक तरफ भगवान का भग्त है महा भारत युद्ध में देख लीजिए भगवान की नाम जापक भीश्म जी महाराज और श्वयम भगवान अर्जुन के शमीब है भगवान ने कहा था मैं प्रण लेता हूँ माभारत युद्ध में कभी अस्त्र नहीं उठाऊंगा और भीश्म जी ने कहा मैं गंगा का पुत्र न कहाऊं यदि आपसे अस्त्र ना गरिर करा लूँ तो नाम जापक की विजय हुई और भगवान अस्त्र लेका दोल पड़े मारने के लिए भीश्म को अपनो परण विशार भगत को पूरो परण निभाऊं अरे वो अपनी बात जूटी करने के लिए तैयार है यदि आप नाम जब कर रहे हो सत्य सचिदानंद की बात कभी म्रशा नहीं हो सकती लेकिन वो अपने भगत की बात के लिए अपनी बात नीची कर सकते है अपने भगत की नहीं नाम में ऐसी शक्ती है पुजिराधा बाबा हमने और किसी शाधन में ऐसी शक्ती अनभोने की मानो भगवत प्रेमी संतों की बात मानो कुछ दिनों के बाद तो मन पकड़ लेता है नाम को एक महात्मा के पास उनके शिष्य गए और कहा कि अठारा वर्ष हो गए आपने कहा था राम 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 जपना सब ठीक हो जाएगा अठारा वर्ष हो गए जबते हुए मुझे तो ऐसा कुछ नहीं लगता कि मुझे कुछ मिला तुम का अच्छा आपको ऐसा अन्भू हुआ बुले हाँ तो बुले तो हमें क्या मानते हो बुले गुरुदेव तब गुरुदेव का मतलब बुले हमारे प्राण तो बुले मैं तुम्हें अपनी कसम देता हूँ कल इसी समय मिलना हम आपको फिर ऐशी मंत शक्ती से युप्त करेंगे कि आप निहाल हो जाओगे बस कल तक जो अभी नाम 18 वर्ष आपको दिया था इसको एक बार भी मत जपना तुम्हें हमारी कसम है कल आना आप जाओ यही वो प्रणाम करके हटे तो अभ्यास शीरी तक नहीं पहुँच पाया है रोके लोटे और चरणों में गिर गए बुले महराज अब नाम तो यह नहीं छूट सकता प्राण छूट सकते हैं बुले यह मिला है तुम्हें क्या मिला ये मिला है कि प्राण छूट सकते हैं नाम नहीं छूट सकता जाओ इसका परिणाम देखना इसका परिणाम महामोद में मंगल में परमानंद भगवान के धाम में जाकर तुम्हारा स्वागत होगा भगवान के धाम में सुचो यहां यदि स्वयम पहंडों का श्वामी आओ और तुम्हारा श्वागत करे धाम में और फिर हमारी प्रिया जी तो करुणा शमुद्र है यह नाम आपको वो शवभा के प्रदान करेगा जो किसी शाधन से भी नहीं पुझ राधा बाबा करे कि नाम में जैसी हमने शक्ति देखी वैसी किसी से तुम केवल नाम उच्छारन करो कितनी बड़िया बात करें सुरदा नहीं है मन नहीं लग रहा कोई रुची नहीं कोई प्रेम नहीं चलेगा काम हो जाएगा हो जाएगा नाम अपनी शक्ति से काम जैसे जहर है बिना सुरदा के बिना प्रेम के आपियों मर जाओगे क्यों कि उसका प्रभाव है ऐसे ही नाम का प्रभाव है भाव को भाव अना खाल शहू नाम जपत मंगल दिसिद शहू यदि जिभ्या ने नाम को पकड़ लिया तो नाम तुमको पकड़ लेगा जिभ्या ने नाम पकड़ लिया तो नाम तुमको पकड़ लेगा और नाम ने इसको पकड़ लिया तो नामी उसका दाशत्व श्वैकार कर लेता है दाशत्व कि एकनाज जी के हां कई वर्षों से सेवा में एक लगे थे जिनका नाम ता सिखंडिया जी बाद में किशी भक्त को जब भगवान ने तो कहा कि अगर मेरे शाक्षात दर्शन करना है तो मैं इस समय एकनाज जी की शेवा में सिखंडिया रूप से हूँ एकनाज जी के पास हुआ है बुले भगवान के दर्शन करा दो बुले हां विराद मान से बुले यह श्रीव इग्रे में नहीं आपकी शेवा में है बुले तो सिखंडिया है जले ने गया है बुले हां वही भगवान है जो लोट के आए अपनी दरश्टी से देखा अरे परिचर्या करें यह शाक्षात पर ब्रम्व परमात्मा भगवा हाथ जोड़कर अरे प्रभु आप वह तुम ही थोड़ी सेवा का सुख लेना चाहते हो हमको भी तो सेवा में जो आनन्द आता है अपने भकतों की तो तुम क्या जालो तो हमारी सेवा में सुख लेते हो हम तुमा देख लो नाम जापक भगवत प्रेमी महात्मा की दासता प्रभु श्वेका इतनी दासता अरे अनंत ब्रमांडू कि श्वामी इतने पारशद किसी पारशद को बोल दे तो अनंत स्रष्टियों का विस्तार करने की शामर्त रखते हैं लेकिन आप माधो दास बावा कि सौच भरी लंगोटी ढो रहे हैं क्या तुम्हें नहीं लगता कि प्रभु कितने प्यारे हैं कितने महान हैं नाम को तुम पकड़ो जिव्या से तो नाम तुम्हें पकड़ लेगा तो नाम ही तुम्हारे अधीन हो जाएगा प्रमंश श्री राम कृष्ण जी कहते हैं कि कोई अम्रत के कुण्ड में उतर कर पान करे या पैर फिशल जाए या धकेल दिया जाए तो कुण्ड में गिरने के कारण अम्रत पान करने वाले को अमर ही होना होगा ऐसे ही सरद्धा से असरद्धा से भाव से कुभाव से सम्मंद रखकर बिना सम्मंद के दुख से सुख जैसे बले तुम नाम जब करोगे तुम महान हो जाओगे सुखी हो जाओगे इसलिए पुना पुना एक प्रार्थना करता हूँ कि वानी को शैयम में रखो हसी मजाग गंदी बाते संसारिक बाते मत बोलो तुम्हारा जीवन छण भंगुर है हसी मजाग का समय नहीं रह गया है काल तुम्हारे को अपने निशाने पर लिए है बहुत बड़ा रास्ता ह है इसलिए मेरी बात मानलो मेरी प्रार्थना मानलो कम बोल कर काम चला और अधिक नाम जब करो लोग केते हैं हमारे पास समय नहीं कैसी बात करते हो आप आप 6 गंटे 7 गंटे सोने के बाद फिर 24 गंटे में क्या बराबर कारे रथ हैं आप देखलो कोई बहुत कारे रथ फूर देते हैं बारा घंटे पढ़ाए लिखाई नोकरी पेशा चलो 6 गंटे सोने के रख लो कितने हुए अठारा अभी बचे कितने 6 बचे 6 गंटे बजन करोगे तो सिद्ध हो जाओगे करके तो तुम देखो चलो 6 गंटे छोड़ो 24 गंटे में 2 गंटे जितनी दे टीव इस नेमा मनुरंजन तासपत्ता इधर उदर समय नस्ट करते हो वह समय भगवान को देदो नियाल हो जाओगे दो घंटे दे कहा हमारे पास भजन के प्रपंच करने के लिए समय है नातक देखने के लिए समय है जिससे हमारा मंगल होना है उस प्रभु का इस्मरण करने के लिए समय फिर तो मतलब आप समझ लो कि आप कहां जाने वाले हो निरंतर भगवन नाम का इस्मर्ण करने का अभ्यास कर लो बड़ी गंभीरता से विचार करना ये बड़े अनमोल वचन है राधा बाबा कहा है देखो शंत जन जब कृपा करते हैं तब बोलते हैं ऐसी बात कि मैं बहुत अनमोल वचन बोल रहा हूं इसका मतलब अपनी बड़ाई के लिए नहीं अनमोल को मतलब ये बड़े अनुभो की बात कह रहा हूं जो श्वास गया वो किसी भी कीमत पर वापस नहीं आने वाला जो शमय गया जो कई बार सत्संग में का है मानों पचास वर्स में आपने पचासो लाख रुपया कमाए है अब आपकी अंतिम श्वास है अगर एक श्वास पचास वर्स की कमाई से खरीदना चाओ बढ़ाना चाओ तो नहीं बढ़ेगी जितनी श्वास है वही तुमारा जिवनंत हो जाएगा प्रभू के नाम के बिना जो स्वास गई समझो बहुत बड़ा घाटा हो गया हानी हरिवन्स के नाम अंतर परे म्रत्यू का ठिकाना नहीं कब आकर सब खेल तुमारा बिगाड़ देगी मेरे इस कथन से तुम निरास मत होना मैं निरासा के लिए नहीं बोल रहा हूँ मैं इसले बोल रहा हूँ कि तुम पूरी शावधाने से हर एक स्वास में नाम जब करो अगर हर एक स्वास तुमने प्रभू में लगा दी तो एक बान करुणा निधान की सोप्री जाके गतिनान की जन ओगुन प्रभु मान नकावू दीन बंधु अति म्रदुल शभावू ऐसी कवन प्रभु की रीति बिरद हेत पुनीत परिहरी पावरन पर प्रीति ओ आप पर प्रेम करने लगेंगे ओ आप पर दुलार करने लगेंगे प्रभु कृपा करने लगेंगे संतु का कहना है कि तुम अपनी जितनी चिंता करोगे उतने ही परेशान हो जाओगे यदि अपनी चिंता भगवान के उपर छोड़ दो तो तुम निश्चिंत हो जाओगे और सुखी हो जाओगे भार लिए डोल रहें अपने सरीर का और दो चार संबंधियों का और अनंत ब्रह्मांडू का जो पालन कर रहा है उस पर तुमें विश्वास ने एक बार छोड़ के तो देखो प्रभू पर